इंजीनियर्स, हमने हमारे लास्ट सेशन में बात की थी सर्वे इंजीनियरिंग क्या होती है, सर्वे इंजीनियरिंग कितने टाइप की होती है और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क के लिए कौन-कौन सी टाइप की सर्वे इंजीनियरिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो आज हम उनमें से ही दो टाइप हैं हमारी Contour Survey और Topographic Survey, आज उनके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो Topographic Survey हम कैसे कर रहे होते हैं, कैसे हमको Topographic Survey से डेटा कलेक्ट करना होता है और कितने टाइप की Topographic Survey में Exceptional Cases आते हैं और उसके किस डेटा के बिहाफ पे हमारा जो Designer होता है वो हाईवेज का और बिल्डिंग्स का डिजाइन कर रहा होता है। तो engineers, myself Rahul Saurabh and I welcome you to digital platform of Reinforce. आज हम बात करेंगे Contour Survey क्या होती है, Topographic Survey क्या होती है। Contour Survey is the survey to determine the elevation of various points of a given और ए स्पेसिफिक सरफेस। और जो हमारी Topographic Survey होती है उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स की जो जो हमारे पास में वेरियस पॉइंट्स हैं, आइदर इट्स मैन मेड और इट्स नेचुरल, तो जो भी हमारे पास में पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स की हाइट, उनकी डेप्थ, उनकी लोकेशन, सारा कुछ हम आइडेंटिफाई करते हैं, वो हम Topographic Survey से करते हैं। तो इंजीनियर्स, आज हम बात करने वाले हैं Contour Survey के बारे में और Topographic Survey के बारे में। किस डेटा के भी पे हमारा Designer रोड को डिजाइन करके दे रहा होता है। हमारे Designer को एक्चुअली नहीं पता है कि आगे terrain किस टाइप का है, आगे कोई सिटी आ रही है या फिर हमारा कोई हिल आया है या हमारी वैली आई है या हमारी रिवर है। तो वो हम सब सारी चीज़ आइडेंटिफाई करते हैं Contour Survey के माध्यम से। हम Contour Survey में सबसे पहले क्या करते हैं, हमको कोई भी एक पर्टिकुलर एरिया हमको गिवन होता है, उस पर्टिकुलर एरिया में हमको पता है कि यहाँ पे हिल आ गया है, सपोज that, तो उस हिल को हम क्या करेंगे, हिल को हमको सबसे पहले में हम उसके जो भी हमारे पास में हिल आई है, सपोज ये हमारे पास में एक हिल है और हमको इस हिल के बिल्कुल बीच से नहीं निकालना है, लेकिन हमको इस पार्ट से, इस पार्ट से हमको यहां से एक हाईवे निकालना है। इस पार्ट से ऐसे हाईवे जा रहा है, ये हिस्सा बच जाएगा, लेकिन इतने हिस्से इसको हाईवे निकालना है। अब हम या तो हमको नहीं पता है तो हम पूरा यहाँ तक इतना कट करेंगे, जबकि हम अपना कॉस्ट बचाने के लिए हमको सिर्फ उतना ही कट करना है जितना हमको एक्चुअली रिक्वायर्ड है। तो हम ये वाला पार्ट छोड़ेंगे, ये वाला पार्ट छोड़ेंगे, इस हिस्से को कट करेंगे, लेकिन इसकी क्वांटिटी कैसे निकलनी है, कितनी इसका एलिवेशन था, ये Designer को नहीं पता है। क्या पता है कि पीछे वाला रोड का एलिवेशन ज़्यादा हो और उसको यहाँ तक ये इतनी हाइट पे हमको इससे ऊपर का पार्ट कट करना हो या हमको और नीचे तक भी पार्ट कट करना हो। तो उस सब चीज़ के लिए हम Contour Survey करते हैं। Contour Survey करते कैसे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इस कंडीशन में हम, ये हमारा हिल है, इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, अपना ऑटो लेवल इंस्ट्रूमेंट हम सेटअप करेंगे और ऑटो लेवल इंस्ट्रूमेंट सेटअप करने के बाद में हम ये हम टोटल स्टेशन से भी कर लेते हैं, क्योंकि हिल में बार बार हमें सीपी लेना पड़ता है, चेंज ऑफ पॉइंट लेना पड़ता है। अगले सेशन में हम ऑटो लेवल कैसे यूज करते हैं, क्या क्या कैलकुलेशन होती है, कैसे सीपी लेते हैं, वो सब हम कवर करने वाले हैं। लेकिन अभी हम आपको बताते हैं कि ये हम मोस्टली केसेस में ये क्योंकि बार बार चेंज नहीं करना पड़े, डेटा में बार बार चेंजेस ना आए, इसलिए हम उसको टोटल स्टेशन से भी कर लेते हैं। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस जगह पे जितने भी, जैसा मैंने आपको डेफिनेशन बता, बताया था कि जो भी Contour Survey होता है किसी वेरियस पॉइंट्स की जो एलिवेशन है उसको डिटरमाइन करना, तो हम सबसे पहले इसके बेस का डिटरमाइन, यहाँ पे जो भी एलिवेशन रहेगा इस जगह की हम लेवल लेंगे।
सपोज यहाँ की लेवल हमें आ गई 70। अब 70 के जितने भी पॉइंट्स हैं, चाहे वो यहाँ है, चाहे यहाँ है, चाहे यहाँ है, एक एलिवेशन के, एक लेवल के जितने भी पॉइंट सिचुएटेड है, सारे पॉइंट्स को हम इसमें कवर करेंगे, सारे पॉइंट्स को हम लेने वाले, क्योंकि उन्हीं पॉइंट्स के बिहाफ पे हमारा Contour map क्रिएट होगा। और ये हमारा हो जाता है पीक पॉइंट, इस पे 120 हो गई। जब हमारे पास में लेवल आ गई, हम Designer को इस हिसाब से प्रोवाइड नहीं करेंगे कि हमको इस टाइप से एक हिल है और उसमें लेवल आ गई। हम Designer को जब भी प्रोवाइड करते हैं Contour map प्रोवाइड करते हैं, और Contour map ड्रॉ करते हैं कैसे वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। अब ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली, इसके बाद में हम एक Contour map बनाएंगे जो इस हिसाब से बन रहा होता है। ये बिल्कुल राउंड नहीं हो सकता टेढ़ा मेढ़ा, क्योंकि अभी हम दो पॉइंट से बना रहे हैं तो आपको एक राउंड सर्कल जैसा दिख रहा है, लेकिन ये क्या पता एक पॉइंट इसका 80 का यहाँ पे है, ये 70 वाला यहाँ पे आ रहा हो या कुछ ऊपर नीचे, तो टेढ़ा मेढ़ा बनता है। लेकिन एक चीज है कि ये बनेगा सारे पॉइंट जितने भी हमारे 80 मीटर जहां पे भी हमारी ये आ रही थी एलिवेशन, जहां पे भी 80 मीटर है, सारे 80 मीटर के पॉइंट्स को हम कवर करेंगे। और जहां पे हमारा एलिवेशन 90 आ रहा था, सारे 90 के पॉइंट कवर करेंगे। इस लाइन में सिर्फ यही दो पॉइंट नहीं, क्या पता हमारे यहां भी आ रहा हो, क्या पता यहां भी, जितने भी पॉइंट्स थे हमने सारे पॉइंट कवर किए हैं। सेम हम ये वाला, ये वाला जो एलिवेशन था इसको कवर करेंगे, सेम हम ये वाला एलिवेशन कवर करेंगे, और ये आप देख रहे होंगे सेंटर पॉइंट आ गया इसका, क्योंकि ये इसका पीक पॉइंट था। ये जो पॉइंट है टेक्निकल लैंग्वेज में इसको रिज पॉइंट बोला जाता है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं, ये जो चीज हमने बनाई है, ये हमारा Contour map है। तो ये हमने देखा, इस टाइप से हम एक मैप क्रिएट करके देंगे। यहाँ पे 70 मीटर हो गया, यहाँ पे 80 मीटर हो गया, यहाँ पे 90 मीटर हो गया, यहाँ पे 100 हो जाएगा, यहाँ पे वन ट्वेंटी, वन टेन हो जाएगा सॉरी, और यहाँ पे 120। तो ये हमारे सारे पॉइंट्स थे एलिवेशन का। अब Designer को एग्जैक्टली पता है कि जो हमारे पास में हिल है उस हिल के कौन-कौन से पॉइंट कहां-कहां से कितने एलिवेशन पे सिचुएटेड है। तो इंजीनियर्स एक कंडीशन हो जाती है, जैसे पहले हमारे पास में हिल था और अब हमारे पास में सपोज कोई वैली आ गई है इस हिसाब से, तो हमको इस वैली का भी डेटा, डेटा प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो हम देखेंगे कि इसमें किस हिसाब से हम डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो लेवल होगी हमारी, क्योंकि हम ऊपर वाले हिस्से में हैं, तो यहाँ पे हमारी लेवल हो जाएगी 110 सपोज that. आप एक चीज देख पा रहे होंगे इस मैप में भी जो हमने पहले डिस्कस किया था और इस मैप में भी हमारा जो ये इंटरवल है वो हम 10-10 मीटर का ही ले रहे हैं। वो क्यों लेते हैं? क्योंकि इसको हम बोलते हैं Contour इंटरवल, और Contour इंटरवल हमेशा सेम होता है। अगर आपने स्टार्टिंग में 10 मीटर चाहे ये हो चाहे ये हो, जिस भी टाइप से जब भी आप Contour Survey करेंगे Contour इंटरवल चेंज आप नहीं करेंगे। अब आप एक चीज देख रहे होंगे, इस केस में लेवल जो थी वो ऊपर की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन इस केस में यहाँ पे हमारी 100 थी लेकिन नीचे जा रही है क्योंकि वैली है, हम नीचे जाएंगे तो हमारी लेवल डाउन होती चली जाएगी। अब हम इसका जो ग्राफ है वो जब हम ग्राफ प्लॉट करेंगे तो किस हिसाब से ग्राफ प्लॉट करेंगे, जैसे हमने इसका किया था सेम हम लाइन ड्रॉ करेंगे।
इस हिसाब से ये हमने लाइन ड्रॉ की और इन लाइंस को ड्रॉ करने के बाद में हम सेम मैपिंग करेंगे जैसे हमने पहले किया था। और ये इसका बॉटम पॉइंट हो गया, इसको हम बॉटम पॉइंट बोलते हैं, बॉटम पॉइंट। तो Designer को गाइज हम सिर्फ ये Contour map ही प्रोवाइड कर रहे होते हैं, इस टाइप का और इस टाइप का Contour map प्रोवाइड कर रहे होते हैं। अब आप एक चीज देख पा रहे होंगे कि जब हमारी लेवल 70, 80, 90, 100, 110, 120, जब हमारी लेवल जो एलिवेशंस है पॉइंट्स के वो अगर अंदर की तरफ Contour map में अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं तो ये शो करता है that there is a hill, ये शो करता है कि कोई हिल है। और जब हमारे Contour इंटरवल्स अंदर की तरफ में जो हमने लेवल्स लिए, जो हमारे एलिवेशंस लिए हैं, Contour इंटरवल्स पे लेवल हमारी डाउन होती जा रही है, जैसे यहाँ 110 था, यहाँ 100 था, यहाँ 90 था, यहाँ 80 था, यहाँ 70 था, तो ये शो करता है देयर इज ए वैली। इसी डेटा के बिहाफ पे, इसी Contour map के बिहाफ पे जो भी Designer रहेगा उसको पता चल जाएगा कि यहाँ पे एक हिल है और वहां पे एक वैली है। ये आपको पता था कि यहाँ पे एक पहाड़ था, इस हिसाब से हमारा एक पहाड़ था। तो हमको जो हमारा हाईवे वो बीच पहाड़ से नहीं निकल रहा है, ऐसे नहीं निकल रहा, कैसे भी हमको हमारा हाईवे यहां से निकालना है। अब आप कहेंगे जब यहीं से निकालना था तो इतनी सारी करने की, ये करने की जरूरत इसलिए पड़ती है, एक एलिवेशन के सारे पॉइंट्स को कवर अप करते हैं और उनको एक मैप में क्रिएट करते हैं, इसलिए हमको लेना तो पूरा ही पड़ेगा। जो फेस हमारा आ रहा है सामने जिस पे हमको काम करना है उस फेस को पूरा ही हमको सारे एलिवेशन उसके कवर अप करने पड़ेंगे। हमको ये पार्ट कट करके देना, तो इसका जो भी एरिया होगा वो एरिया डिटरमाइन कर लेगा और उसके बाद में वो आपको बताएगा कि सिर्फ इतना ही कटिंग पोर्शन है जिससे हमारा हाईवे इजीली निकल के जा सकता है और वो सिर्फ इतने ही पार्ट को डिजाइन करेगा। सेम हम इसमें देख पा रहे होंगे कि हमारा यहाँ पे वैली है। अब गाइस इसमें कुछ दो पॉइंट्स होते हैं कि Contour लाइंस कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती एक्सेप्ट सम एक्सेप्शनल केसेस। और दूसरा, हम जब भी ये वेरिएशन लेंगे Contour इंटरवल्स हमेशा इक्वल ही लेने हैं, इसका कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है। In each and every cases contour interval same ही रहेगा, जैसा मैं आपको बता चुका हूं। तो हम वो एक्सेप्शनल केसेस क्या हैं उनके बारे में हम बात कर ले रहे हैं। पहला केस है वर्टिकल क्लिफ, दूसरा केस है ओवरहैंगिंग, ओवरहैंगिंग क्लिफ। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा वर्टिकल क्लिफ हो जाता है। वर्टिकल क्लिफ में क्या है कि आप देख पा रहे होंगे एक साइड तो स्लोप है, लेकिन एक साइड में एकदम वर्टिकल स्लोप है, इस टाइप से आ रहा है। तो ये हमारे वर्टिकल क्लिफ हो जा रहा है। सेम हम ओवरहैंगिंग क्लिफ में कर रहे होते हैं। ये जो आप देख पा रहे हैं ये ओवरहैंगिंग क्लिफ का एक नमूना है। तो ये ओवरहैंगिंग क्लिफ में क्या होता है, कई बार हार्ड रॉक ऊपर से निकल रही है, नीचे सॉफ्ट रॉक है, लेकिन वो हार्ड रॉक का जो एरिया है वो बहुत बड़ा होता है, तो हम उसको डिस्टर्ब करेंगे तो क्या पता ऊपर से बहुत ज़्यादा स्लाइड हो जाए। ये मोस्टली हिली टेरेन में होता है, जैसे आपका हिमाचल में रोड बना रहे हों या किसी नॉर्थ ईस्ट के एरिया में बना रहे हैं, तो ओवरहैंगिंग क्लिफ के बहुत सारे मामले सामने आते हैं। उनमें क्या है कि ऊपर वाला हार्ड रॉक है तो हम नीचे का सॉफ्ट रॉक मूव करके हार्ड रॉक को विदाउट डिस्टर्ब किए हम वहां पे वहां से अपना हाईवे डिजाइन कर लेते हैं। वो किस हिसाब से आप डेटा प्रोवाइड करते हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहले हम बात करेंगे वर्टिकल क्लिफ के बारे में। तो वर्टिकल क्लिफ में आपका कुछ इस हिसाब से आप देख पा रहे हैं, ये है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये इसी हिसाब से। तो आपने पहले, हम सबसे पहले बॉटम पे ही लेवल लेते हैं। यहाँ पे आपने लेवल ले लिया, सपोज दैट 50 आया। तो अब इसका जब हम मैपिंग करेंगे तो इसकी मैपिंग कुछ इस हिसाब से आएगी। ये आप देख रहे होंगे सारी की सारी जितनी भी लेवल हैं, ये vertical portion of the hill जितनी भी लेवल जा रही हैं वो सब एक लाइन में जा रही हैं। अब आप देख पा रहे होंगे ये हमारा यहाँ पे हमारा 50, 60, 70, 80 और 90 तीनों लेवल्स एक ही पॉइंट पे हम मैप में दिखा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा ये 80 हो गया, ये 70 हो गया, ये 60 हो गया एंड ये 50 हो गया। हम लोग जो भी डेटा प्रोवाइड करेंगे Designer समझ जाएगा कि यहाँ पे सारी लेवल एक जगह पे एक ही पॉइंट पे एक दूसरे को क्लैश कर रही है। इसका मतलब कि इस तरफ में स्लोप और इस तरफ एक वर्टिकल क्लिफ का वो है। और दूसरा पॉइंट जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो ये हमारा हो जाएगा overhanging cliff. Overhanging cliff, overhanging cliff में क्या है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं इस हिसाब से एक बना हुआ है क्लिफ हमारे पास में। ये एक कोई भी हार्ड रॉक का पीस है, सपोज दैट ये हार्ड रॉक है और ये बहुत बढ़िया है, जो भी हमारे पास में हिल है ये यहाँ तक कम से कम इसके साथ जुड़ी हुई है। जो भी हमारा अर्थ सरफेस रहेगा उसी से हम स्टार्ट करेंगे। तो आप इसकी मैपिंग कुछ इस हिसाब से करेंगे। तो जैसा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हमारा 90 है, यहाँ हमारा 80 है, यहाँ हमारा फिर से 50, 60 और 70, ये तो तीनों तो एक उसमें आए थे, एक सीक्वेंस में आए थे, लेकिन उसके बाद 80 बाहर निकल गया और हमारा जो 90 था वो भी हमारा बाहर 80 यहाँ तक आ गया और उसके बाद 90 हमारा यहाँ पे क्लैश कर गया। तो ये ले, ये जो लेयर्स हैं एक दूसरे की जो Contour map की जो लाइन आ रही है, Contour लाइन्स हैं, वो एक दूसरे का पाथ क्रॉस कर रही हैं। और इसी चीज को ये सिर्फ दो ही एक्सेप्शनल केस में करता है, वर्टिकल क्लिफ जैसा आप देख पा रहे हैं और ओवरहैंगिंग क्लिफ जैसा आप ये देख पा रहे हैं। इससे Designer को पता चल रहा था कि अब एक वर्टिकल क्लिफ है, अब एक वैली है, अब एक हिल है, या अब हमारा एक प्लेन टेरेन है या हमारा ओवरहैंगिंग क्लिफ है। सारी कंडीशंस हमने इसमें डिस्कस की हैं। अभी हम बात करेंगे Topographic Survey के बारे में। अब हमारा टॉपिक रहेगा Topographic Survey. Topographic Survey का आपने सुना ही होगा, इसको कई बार टोपोग्राफी बोलते हैं। टोपोग्राफी एक्चुअली क्या होती है? जो भी हमारे मैन मेड और नेचुरल ऑब्स्टिकल्स हैं उनकी लोकेशन, उनकी हाइट, उनकी डेप्थ, डेप्थ इसमें हो जाएगी, हाइट इसमें हो जाएगी, जो हम Contour से निकाल लेते हैं, लेकिन पूरा डेटा हम टोपोग्राफी के साथ भी प्रोवाइड करते हैं। और इनकी एक्चुअल लोकेशन, जैसा हमने लास्ट सेशन में हमारे में बात की थी नॉर्थिंग और ईस्टिंग, इसके नॉर्थिंग ईस्टिंग कोऑर्डिनेट्स हम एक्चुअली प्रोवाइड करेंगे। या हमारी सिटी आ गई इतने एरिया में, बहुत एकदम से क्राउडेड सिटी है, तो हम सिटी को पूरा नहीं तोड़ सकते, उसके लिए हम यहाँ से बाईपास रोड प्रोवाइड करते हैं। वो कैसे Designer को पता चला कि हमें यहाँ से और यहाँ तक इस हाईवे में, ये जो हमारा हाईवे जा रहा है इसको सीधा निकालने के बजाय हमने यहाँ से बाईपास प्रोवाइड किया। मान लिया हमारा हाईवे जो है वो बहुत बेसिक नीड है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन इसके लिए हम पूरी जो बसी हुई सिटी है उसको तो हम एकदम से डिस्टर्ब नहीं करने वाले हैं। तो हाईवे के केस में क्या करेंगे, हम यहाँ से कई बार बाईपास प्रोवाइड करते हैं, वो हमको टोपोग्राफी से ही पता चलता है। यहाँ से यहाँ तक इस एरिया में एक एरिया है, हर जगह का हम नॉर्थिंग ईस्टिंग प्रोवाइड करेंगे और इस नॉर्थिंग ईस्टिंग के बिहाफ पे हमको पता चलेगा यहाँ से एक सिटी है जो बहुत ही एकदम से डेंस, उसमें जो बसावट है, जो रेजिडेंस है वो एकदम डेंस है, तो उस चक्कर में हम इसको पूरी सिटी को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, इसलिए हम यहाँ से बाईपास प्रोवाइड कर देते हैं। या फिर हमारे पास में यहाँ से अगर बहुत बड़ी हिल है तो हम उसको एक एरिया से यहाँ से बाईपास प्रोवाइड कर देंगे। तो वो कंडीशन हमको कैसे पता चली, वो सारी कंडीशन हमको टोपोग्राफी से पता चलती है। Contour Survey सिर्फ हमें इसकी लेवल्स, इसके एलिवेशंस बता देता है कि इसके एलिवेशंस ये हैं और इसकी इतनी विड्थ में, लेकिन ये एक्चुअल कोऑर्डिनेट्स, उसको एलिवेशन पता चल गया, लेकिन ये हिल कहाँ सिचुएटेड है कि हम उसमें उसको नॉर्थिंग ईस्टिंग और उसके जो भी कोऑर्डिनेट्स हैं सारे कोऑर्डिनेट्स हम उसको प्रोवाइड करेंगे। उसके बिहाफ पे वो बताएगा कि हमको यहाँ से बाईपास निकालना है कि हम अपना हाईवे सीधा निकाल सकते हैं या हम क्या कर सकते हैं। तो गाइज आज हमने बात की Contour Survey और Topographic Survey के बारे में। आई होप कि आपको समझ आया होगा। सारे केसेस जितने भी हमने एक्सेप्शनल से लेके रेगुलर केसेस तक जो बात की थी वो आज आपको होपफुली समझ में आई होंगी। और हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं कैसे एनजीएल ले रहे होते हैं और आफ्टर डिजाइनिंग हमको ओजीएल रिक्वायर्ड होती है, कैसे हम ओजीएल ले रहे होते हैं, कैसे उनकी सीट मेकिंग की जाती है और ऑटो लेवल के साथ में कैसे एनजीएल ओजीएल कैलकुलेशंस होती हैं, वो सारी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारी वीडियो को लाइक करिए। Thank you.